बट यहीं पर इस सीन में एक ईस्टर एग भी छुपा हुआ है जो कि किसी ने नोटिस नहीं किया होगा। यहाँ पर राजामौली सर की कार में लगे इस ट्रिगर को देखो ध्यान से, कुछ याद आया? यहाँ पर एक्चुअली में ये ट्रिगर, वेल ये तो हो गई डिटेल्स। अब देखते हैं मिस्टेक्स। सबसे पहले यहाँ पर देखो अश्वत्थामा थे नंगे पैर, उनके पैर में कोई भी चप्पल नहीं थी। एंड जब श्री कृष्ण की एंट्री, सुप्रीम यास्किन सुमति के वूम से निकाला हुआ सीरम जैसे ही अपने अंदर इंजेक्ट करता है वैसे ही इसके अंदर पावर्स आ जाती हैं। एंड इसी दौरान अगर आप इसकी चेस्ट पर देखोगे तो बीचों बीच स्टिचेस लगे थे एंड ऐसे स्टिचेस तब लगा, बट शॉक्ड थोड़ा तब लगता है जब ये रिविल बोलता है कि नो मेंस खा जाएंगे इसको। अब सबसे बड़ा सवाल यही है कि नो मेंस कौन है? ये कोई Hey guys, Mr. Super Lad is here. इस बार मैंने kalki 2898 AD का OTT version 0.25x की स्पीड से देखा और इससे मैंने कलेक्ट की 12 hidden details. इसका पार्ट 1 मैंने ऑलरेडी अपलोड कर रखा है, ये रही वो वीडियो और ये है इसका पार्ट 2। इस वीडियो में सारी डिटेल्स न्यू है, एक भी डिटेल प्रीवियस वीडियो से रिपीटेड नहीं है, तो हो सके इस वीडियो के एंड तक जरूर देखना। नंबर 1, देखो हाल ही में ये रिवील हुआ है अर्थ पर 7 कॉम्प्लेक्स हैं। पहला ये जो हम काशी में देख रहे हैं जिसमें सुप्रीम यास्किन रहता है एंड ऐसे ही 6 कॉम्प्लेक्स और हैं अर्थ पर डिफरेंट डिफरेंट जगहों पर। All the complex are being lead by supreme Yaskin. And ये बात मैं खुद से ही नहीं बोल रहा, ये खुद रिवील किया है kalki 2898 AD के प्रोडक्शन डिजाइनर नितिन जिहानी चौधरी ने।
Complex one is in Kashi, and there is some, seven complex. One is in Kashi, one would be somewhere else, one would be in on the land of Africa, one would be somewhere in America. So like there are seven complexes, and all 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 complexes leaded by Yaskin.
अब ये सच बोल रहे हैं या फिर झूठ, चलिए जानते हैं। तो जब आप शंबाला में इस रिवेल और वीरन के कॉन्वर्सेशन को ध्यान से सुनोगे तो यहाँ पर ये रिवेल बोलता है
कॉम्प्लेक्स के कारण वर्ल्ड में हर जगह बस इसे ही ढूंढ रहे हैं सब। कौन बचाएगा इसको?
एग्जैक्ट यही लाइन, कॉम्प्लेक्स के कारण वर्ल्ड में हर जगह इसे ही ढूंढ रहे हैं। यहाँ पर ये रिवेल वर्ल्ड वर्ड का यूज करता है। That means दुनिया में टोटल 7 कॉम्प्लेक्स होने की बात सही है, बिकॉज लॉजिकली देखा जाए तो एक कॉम्प्लेक्स पूरी दुनिया पर नजर नहीं रख सकता और ना ही ये छोटा सा कॉम्प्लेक्स इतनी बड़ी अर्थ के नेचुरल रिसोर्सेज को अकेले कैरी कर सकता है। बिकॉज काशी का ये कॉम्प्लेक्स दिखने में तो बड़ा है बट अर्थ के डायमीटर के हिसाब से देखें तो ये बहुत छोटा है एंड दैट्स वाई अर्थ के नेचुरल रिसोर्सेज को खींचने के लिए 7 कॉम्प्लेक्स अलग-अलग जगह पर हैं और इन कॉम्प्लेक्सेस में रीडर्स की टीम भी होगी। I am damn sure Mahabharat वाले सीन में आपने ये डिटेल और मिस्टेक्स नोटिस नहीं की होगी। सो मिस्टेक्स और डिटेल बताने से पहले आपका एक बहुत बड़ा डाउट क्लियर कर दूं। मुझे इस वाली वीडियो में बहुत सारे कमेंट आए थे कि यहाँ पर इस पौधे पर जिसने पैर रखा था वो अश्वत्थामा नहीं बल्कि श्री कृष्ण थे, और मैंने क्या बताया था इस वाली वीडियो में, अश्वत्थामा। तो चलो सबसे पहले हम यही जानते हैं ये पैर अश्वत्थामा का था या फिर श्री कृष्ण का। तो सबसे पहले इस पैर को देखो, पैर में चोट लगी हुई है और पैर में एक कड़ा भी है, और यहीं दूसरे पैर को देखें तो इसमें कोई भी कड़ा नहीं है। दूसरी चीज, ये पर्सन थोड़ा फटीग लग रहा है, इसकी चाल से ही हम समझ जाते हैं। एंड अगले सीन में जब अश्वत्थामा को दिखाया जाता है तो ही also walk like fatigue.
अब ध्यान देना यहाँ पर हमने क्या नोटिस किया था, एक पैर उसमें एक मोटा सा कड़ा, दूसरे पैर में कुछ नहीं। तो यहाँ पर जब अश्वत्थामा घुटनों पर आते हैं, यहाँ नोटिस करोगे पैर में वही मोटा सा कड़ा है और दूसरे पैर में कुछ नहीं। पर जब श्री कृष्ण को दिखाया जाता है, जब वो अश्वत्थामा को उठाकर फेंकते हैं, तो इनके पैरों को नोटिस करना, दोनों ही पैरों में कड़े हैं। So now I am proved, ये जो पैर था वो अश्वत्थामा का ही था। अब बात करते हैं इसी सीन की अल्टीमेट डिटेल और मिस्टेक्स की। यहाँ पर अश्वत्थामा ब्रह्मास्त्र को छोड़कर एक छोटे सी पौधे को कुचलते हैं। वह ये छोटा पौधा इंडिकेट कर रहा था उत्तरा के पेट में पल रहे परीक्षित को। जिस प्रकार एक बच्चा माँ के पेट में धीरे धीरे बड़ा होता है, वैसे ही एक छोटा सा पौधा भी एक बच्चे की तरह ही होता है। एंड डायरेक्टर यहाँ पर यही शो कर रहे थे, इस पौधे के थ्रू अश्वत्थामा ने एक बच्चे को ही मारा है। I know उन्हें बाद में रिवाइव कर लिया गया था, I know. Well ये तो हो गई डिटेल्स। अब देखते हैं मिस्टेक्स। सबसे पहले यहाँ पर देखो, अश्वत्थामा थे नंगे पैर, उनके पैर में कोई भी चप्पल नहीं थी। एंड जब श्री कृष्ण की एंट्री होती है एंड अश्वत्थामा उन्हें मारने के लिए उठते हैं तो उनके पैर में चप्पल आ जाती है, जो कि यहाँ पर नहीं थी। अनदर मिस्टेक, इस सीन में हमने देखा था जब अश्वत्थामा ने अपने फोरहेड पर शिव मणि को धारण किया था तो उनके घाव इमीडिएटली हील हो गए थे। एंड एज वेल एज जब यहाँ पर रेडर्स उन पर अटैक कर रहे थे तो इनकी लेजर्स का अश्वत्थामा पर कोई भी असर नहीं हो रहा था, because the Shiv Mani protect him. But in the Kurukshetra scene यहाँ पर अश्वत्थामा के पैर में एक घाव था, वो क्यों नहीं हील हुआ? क्योंकि इस टाइम इनके फोरहेड पर मणि भी धारण थी। I know ये इंजरी सिनेमेटिक वे से एक वॉर को इंडिकेट करने के लिए की गई थी, बट यहाँ पर सोचने वाली बात तो यही है, जब यहाँ पर घाव इमीडिएटली हील हो गए तो यहाँ पर क्यों नहीं? मूवी की स्टार्टिंग में जब भैरवा की एंट्री होती है तो यहाँ पर आप नोटिस करना, बुज्जी अपने होलोग्राम पर शो करती है रेबेल प्लस एक star, which means rebel star. अब साउथ में एक चलन है, हर एक एक्टर के आगे कुछ ना कुछ लगा होता है, जैसे icon star Allu Arjun, natural star Nani, superstar Rajinikanth and ऐसे ही बहुत सारे एक्टर्स हैं।
May I come in?
और, और हाँ, अपने रॉकिंग स्टार यश को कैसे भूल सकते हैं? वेल, ये हम सभी को पता है, प्रभास को ही रेबेल स्टार बोला जाता है। अब प्रभास की मास मूवीज में आप नोटिस करना, प्रभास की एंट्री पर एक प्रॉपर इंट्रो आता है, रिबेल स्टार प्रभास। तो यही चीज इन्होंने एक क्रिएटिव वे में दिखाई है। यहाँ पर इस ऑफ सेक्टर में जब एस एस राजामौली सर की एंट्री होती है तो सबसे पहले वो भैरवा की कार पर फायर करते हैं। बट यहीं पर इस सीन में एक ईस्टर एग भी छुपा हुआ है जो कि किसी ने नोटिस नहीं किया होगा। यहाँ पर राजामौली सर की कार में लगे इस ट्रिगर को देखो ध्यान से, कुछ याद आया? यहाँ पर एक्चुअली में ये ट्रिगर बाहुबली की तलवार को रिजेंबल करता है, जो कि यहाँ पर एज an Easter egg दिखाया गया है। एंड ये भी हो सकता है ये ईस्टर एग बाहुबली 3 के लिए हो, because ऐसी न्यूज भी बाहर निकल कर आ रही है कि बाहुबली 3 भी आने वाली है। मूवी की क्लाइमैक्स में ये रिवील किया जाता है अपना भैरवा एक्चुअली में कर्ण का रीइंकार्नेशन है, और इसकी फोर शेडिंग मूवी की स्टार्टिंग से ही दी जा रही थी। वो मैंने इस वाली वीडियो में यानी इसके पार्ट 1 में बताया था। ये जो सीन है, भैरवा यहाँ पर इस रथ के पहिए को पकड़े हुआ है, वो टोटली रिजेंबल करता है कुरुक्षेत्र के सीन को, जब कर्ण रथ के पहिए को जमीन से निकाल रहा था। वेल 4 के वर्जन में जब मैंने इस व्हील को ध्यान से देखा तो नोटिस किया ये सेम व्हील अपनी इंडियन करेंसी पर भी है, जो कि लिया गया है कोणार्क सन टेम्पल से। हम लोग साइड बाय साइड कंपैरिजन कर सकते हैं। अब इस टेम्पल के बारे में तो मैं एक फैक्ट बताता हूँ। मंदिर का शेप बना हुआ है एक रथ की तरह और ये टेम्पल है सूर्यदेव का। एंड हमें पता है कर्ण सूर्यदेव के ही पुत्र थे, तो यहाँ पर अगेन ये अल्टरनेट फोर शेडिंग थी, भैरवा ही कर्ण का रीइंकार्नेशन है। मूवी के पोस्ट क्रेडिट सीन में सुप्रीम यास्किन एक लाइन बोलता है,
జగన్నాథ రథ చక్రాలు వస్తున్నాయి వస్తున్నాయి రథచక్ర ప్రళయ ఘోష భూమాకం పట్టిస్తాను భూకంపం పుట్టిస్తాను భూకంపం పుట్టిస్తాను.
अब वैसे तो देखा जाए ये एक ईस्टर एग था, बट क्या आपको पता है पुरी के जगन्नाथ टेम्पल में जो प्रतिमा है, माना जाता है उसमें श्री कृष्ण का हार्ट रखा हुआ है। स्टोरीज आपने सुनी होंगी, जब श्री कृष्ण को जलाया गया था तो उनका दिल बच गया था, वो जला नहीं था। हार्ट यहाँ पर जिंदा था और धड़क भी रहा था, और यही हार्ट श्री जगन्नाथ की प्रतिमा के अंदर है। वेल, अब ये मैं आपको क्यों बता रहा हूँ, क्योंकि यहाँ पर इस पोस्ट क्रेडिट सीन में मैंने कुछ नोटिस किया है। यहाँ पर देखना, सुप्रीम यास्किन सुमति के वूम से निकाला हुआ सीरम जैसे ही अपने अंदर इंजेक्ट करता है, वैसे ही इसके अंदर पावर्स आ जाती हैं। एंड इसी दौरान अगर आप इसकी चेस्ट पर देखोगे तो बीचों बीच स्टिचेस लगे थे। एंड ऐसे स्टिचेस तब लगाए जाते हैं जब किसी का हार्ट ऑपरेशन हुआ हो या फिर हार्ट ट्रांसप्लांट। अब इस पूरे सिनेरियो को एक थियरी से समझते हैं। देखो, ये तो हमने फील किया ही है, सुप्रीम यास्किन अपने आप को भगवान मानता है क्योंकि उसके दौरान उसने प्रकृति को बचाया है उन लोगों से जो कि उसे नष्ट कर रहे थे। मीन्स ये अपने आप को ऐसा जता रहा है कि ये भगवान है जो कि दुनिया को बचा रहा है, बट अभी भी है तो ये ह्यूमन ही। तो अपने आप को ह्यूमन एवोल्यूशन के पीक पर ले जाने के लिए, यानी भगवान बनने के लिए, इसने श्री कृष्ण का हार्ट अपने अंदर ट्रांसप्लांट करा लिया, जो कि इसे मिला पुरी के जगन्नाथ टेम्पल से। अब हार्ट तो इसने ट्रांसप्लांट करा लिया, बट इसके अंदर भगवान की पावर्स नहीं आई। तो अब इसने किया क्या, इस हार्ट के डीएनए से एक फॉर्मूला तैयार किया एंड फर्टाइल लड़कियों पर सीडिंग की। यानी सीधे सीधा बोलूं तो भगवान की पावर्स पाने के लिए इसे सबसे पहले भगवान को वूम में लाना होगा। एंड ये सीरम जो कि वूम में पल रहे बच्चे से एक्सट्रैक्ट किया गया है, वो एक्चुअली में भगवान की पावर्स हैं। एंड दैट्स वाई यहाँ पर ये साइंटिस्ट बोलता है ये फॉर्मूला इंसानी डीएनए से एडवांस्ड है।
सुप्रीम का मांगा हुआ फॉर्मूला बहुत आगे है इंसानी डीएनए से।
जैसे भगवान से एक्सट्रैक्ट किया हुआ सीरम यानी एक ड्रॉप अपने अंदर जब सुप्रीम यास्किन डालता है तो नोटिस करना इसी के साथ साथ इसका हार्ट भी फ्लैश करने लगता है, जैसे वो कंप्लीटली बॉडी से सिंक हो गया है। एंड ऐसा होते ही इसके पीछे लगी वायर्स भी निकल जाती हैं। अब देखो, जितना मैंने डिकोड कर पाया वो मैंने आपको बता दिया। अब आप क्या सोचती हो इस बारे में वो मुझे कमेंट में बताना। मैं भी यहाँ पर जानना चाहता हूँ कि यहाँ पर और क्या-क्या पॉसिबिलिटीज हो सकती हैं। और प्लीज़ कुछ भी मत बोलने लग जाना कमेंट में, ये बस मेरी एक थियरी थी। अब अपनी थियरीज बताओ, सबकी थियरीज मैं पढ़ूंगा। यहाँ पर जब गांधी एक्टिवेट हो जाता है तो नोटिस करना वानी यहाँ पर बोलता है कोई भी इंसान और मशीन इसको छू नहीं पा रही। नोटिस करना जब यहाँ पर एक मशीन इसको उठाने की कोशिश करती है तो वो इमीडिएटली मेल्ट हो जाती है। बट इस सीन में जब काउंसलर वानी इसे उठाने की कोशिश करता है तो उसका हाथ जलता नहीं है। अब ये क्यों?
because of these ring. अब इस सीन को अगर मैं आपको स्लोमो में दिखाऊं तो नोटिस करोगे काउंसलर बानी जब इसे हाथ लगाता है तो इमीडिएटली इसके हाथ को एक लाइट प्रोटेक्ट करती है जो कि हमने यहाँ पर देखी थी। दैट मीन्स ये रिंग्स इसको प्रोटेक्ट भी कर रही हैं। शंबाला में जब वीरन सुमति को ले जाता है तो ये रिविल थोड़ा डरा हुआ होता है बिकॉज सुमति पर 5 मिलियन की बाउंटी थी। अब आई डोंट नो ये किसी ने नोटिस किया है या फिर नहीं। वीरन यहाँ पर सुमति को फ्लक्स लैंड ले जाने का जिक्र करता है जहाँ पर वो ट्रैक नहीं होगी। अब फ्लक्स लैंड सुनकर दिमाग में क्या आता है? कोई जगह ऐसी रही होगी जहां पर ये जगह कॉम्प्लेक्स के रडार में नहीं आती, या फिर शंबाला जैसी कोई जगह हो सकती है जो कि हिडन है। बट शॉक्ड थोड़ा तब लगता है जब ये रिविल बोलता है कि नो मेंस खा जाएंगे इसको। अब सबसे बड़ा सवाल यही है कि नो मेंस कौन है? ये कोई ट्राइब है या फिर कोई ऐसी स्पेसीज है जो कि इंसानों का शिकार करती है? Don't know. मैंने मूवी से रिलेटेड काफी सारे इंटरव्यूज भी देखे, लेकिन उनमें भी नो मेंस का कोई जिक्र नहीं किया गया, क्योंकि किसी ने अभी तक ये नोटिस ही नहीं किया कि इस वाले सीन में फ्लक्स लैंड और नो मेंस का जिक्र किया गया है। अगर नोटिस करते तो श्योर कोई ना कोई इसको लेकर मेकर्स से सवाल जरूर करते। अब देखो नो मेंस क्या है इसके बारे में मुझे तो पता नहीं, बट अगर ये वीडियो मेरे कोई इंटरव्यूअर देख रहा है तो प्लीज मूवी के मेकर से अगर आप इंटरव्यू कर रहे हो तो ये क्वेश्चन जरूर रखना, उनसे ये पूछना कि आखिरकार हमें आगे चलकर इनको भी दिखाया जाने वाला है या फिर नहीं। देन आगे चलकर हमें एक रिचुअल देखने को मिलता है शंबाला में, जिसमें सभी लोग आग में कपड़े जलाते हैं। वेल, ये किस लिए? आई एम श्योर ये किसी को नहीं पता होगा, चलो मैं बताता हूँ। वैसे तो यहाँ पर बहुत सारे नेम्स लिखे जाते हैं, जब कायरा का नाम इस पर लिखा जाता है तो समझ आता है ये रिचुअल उनकी आत्मा की शांति के लिए होगा, यानी माँ के लिए बलिदान देने वाले लोगों के लिए। अपनी जान को खतरे में डालकर उस माँ को ढूंढना जिसके गर्भ में भगवान पल रहे हैं। जब इस वे से सुमेटी बाहर जा रही होती है तो यहाँ के सेंसर्स ट्रिगर हो जाते हैं एंड यहाँ पर फायर फ्लो होने लगती है। जैसे ही सुमेटी आगे की ओर बढ़ती है वैसे ही यहाँ की फायर भी उसके लिए रास्ता बना देती है। ऐसा ही सेम स्किप का जिक्र द्वापर युग में भी मिलता है। वासुदेव श्री कृष्ण को नंद जी के पास ले जा रहे थे। यहाँ वासुदेव जी को first of all Yamuna ji को पार करना था, लेकिन वो कर नहीं पा रहे थे बिकॉज यमुना बहुत ही विशाल थी। तो जब वासुदेव जी आगे की ओर बढ़े तो यमुना ने भी उन्हें रास्ता दे दिया था। नंबर 11, महाभारत या पर रामायण में यहाँ पर अस्त्रों को अलग अलग शेप में दिखाया गया है। जैसे ब्रह्मास्त्र ऐसा दिखता था और बाकी के अस्त्र ऐसे दिखते थे, बट यहाँ पर कुरुक्षेत्र में अश्वत्थामा कुछ अलग ही करते हैं। एक घास को उखाड़ कर उसे ही ब्रह्मास्त्र में कन्वर्ट कर देते हैं। कहीं कहीं पर ब्रह्मशिर का जिक्र है। वेल, मूवी में ये जो सीन दिखाया गया है वो एकदम करेक्ट था। एक्चुअल में ब्रह्मास्त्र जैसे अस्त्र फिजिकल रूप में नहीं होते थे, उसे बस मंत्र उच्चारण के थ्रू ही प्रकट किया जा सकता था एंड किसी भी वस्तु में उतारा जा सकता था।
ब्रह्मास्त्र वैसा नहीं दिखता है जैसा फिल्मों में दिखाया गया है, और ब्रह्मास्त्र का कोई शेप साइज नहीं है।
जी।
हमें, हम लोगों ने हमेशा देखा है कि ब्रह्मास्त्र या कोई भी बड़ा अस्त्र जो तीरों में दिखाया गया है, वो एक मंत्र है।
हाँ।
आप में उस क्षमता होनी चाहिए उस मंत्र को किसी भी चीज में डाल दें।
एंड तभी यहाँ पर नोटिस करना, अश्वत्थामा इस घास को उठाकर एक मंत्र का उच्चारण करते हैं एंड जिसको भी टारगेट किया गया है ये सीधा उन्हें ही लगता था। इन फोटोज को ध्यान से देखो, ये सारे गॉड फिगर हैं एंड इनके पीछे आप एक चीज को नोटिस करोगे, वो है ये चक्र जो कि सन को सिग्निफाई करता है। जब यहाँ पर श्री कृष्ण की एंट्री होती है तो उनके पीछे भी ऐसे सन को हम नोटिस करेंगे and as well as immediately हम इनके पीछे एक सफेद घोड़े को भी नोटिस करेंगे जो कि फोरशैडो कर रहा था कि भगवान विष्णु ही आगे चलकर kalki अवतार लेंगे, क्योंकि स्क्रिप्चर्स में kalki अवतार को सफेद घोड़े से ही जोड़ा जाता है। सो, ये थी वो डिटेल्स जो कि मैंने kalki 2898 AD में नोटिस की हैं। बाकी हो सकता है इसका पार्ट थ्री भी आए। अगर इस वीडियो पर टेन के लाइक आ गए तो श्योर मैं इसका पार्ट थ्री भी लेकर आऊंगा। बाकी अगर मुझसे कोई भी डिटेल छूट गई हो या फिर आपके पास भी कोई डिटेल हो तो वो मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताना और जाते टाइम चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना, बिकॉज यहाँ पर आपको ऐसे ही कमाल की वीडियोज मिलेंगी। सो, आज के लिए इतना ही, जल्दी मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में।